हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome है आपका मेरे चैनल में। तो ये है वीडियो शाम का, तो जिसमें मैं शाम को मगरिब के बाद का वक्त है, थोड़ा टाइम हमारे पास रहता है, टीवी वगैरह देखते हैं या फिर खाने की तैयारी करते हैं। तो मेरे आपने पिछले ब्लॉग में देखा होगा कि मैंने येलो कलर की ड्रेस पहनी थी, तो उसका कपड़ा बचा हुआ था। तो ये मैं छोटी सी ड्रेस बना रही हूँ अपनी क्यूट सी भतीजी माहम के लिए, जिसको वो पहन के बहुत क्यूट लग रही थी। और इसको मैंने सेम अपनी तरह बनाया था, जैसे मेरी लॉन्ग टॉप और रेड कलर का पैंट है उसी तरह, और वो उसके ऊपर बहुत अच्छा लग रहा था। तो ये कपड़ा बनाने में इतना दिल लगता है बच्चे लोग का। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसकी जॉइन करके मैंने बनाई तो भी इसकी आस्तीन इतनी अच्छी लग रही है। और ये हो गया नेक्स्ट डे सुबह। तो सुबह का तो सारा काम हो गया था, क्योंकि मुझे आ, मेरे बेटे तलहा का प्रोजेक्ट बनाना था। तो अभी इस वक्त मुंबई में प्रोजेक्ट बन रहे हैं, मतलब एग्ज़ाम टाइम चल रहा है, तो उसमें सबसे पहले प्रोजेक्ट ही रहता है। तो प्रोजेक्ट इतना ढेर सारा था और सबसे फर्स्ट प्रोजेक्ट था जो जिसमें मिट्टी का किला बना के लेके जाना था। और मिट्टी मुंबई में इतनी आसानी से अवेलेबल नहीं रहती है, मतलब उसको बहुत ढूंढ ढांढ के लाना पड़ता है। तो सब लोग तो गए थे, लेकर आए थे, मतलब सब सबकी मम्मी लोग, मैं नहीं गई थी। मेरे पास एलोवेरा का जो पौधा रखा था, तो उसके उसको मैंने निकाल के और उसमें पॉट में से मिट्टी निकाल के और रात भर मैंने भिगा के रख दिया था। तो वो मिट्टी को ये देखिए मैंने भिगा के रखा था। फिर ये सुबह जैसे मेरा किचन का काम से मैं फारिग हुई तो फिर ये मैं हॉल में लेकर बैठ के बना रही हूँ और तलहा भी मेरे साथ हेल्प कर रहे हैं। तो ये किला तो बन गया था मेरा, बस इसको डेकोरेट कर रहे हैं। और इसको डेकोरेट कर रहे हैं तो सब इतना हंस रहे थे, हम लोगों ने इतनी अच्छे कुछ ज़्यादा इसको डेकोरेट कर दिया था। तो ये देखिए, फिर मैं उस बनाते बनाते मेरे पास नीचे भाभी का कॉल आया कि नीचे चद्दर वाले आए हैं और इतना यहाँ सब औरतें चद्दर ले रही हैं, तो मुझे भी चाहिए था, अभी रमज़ान में बहुत लगती हैं। तो ये मैंने तीन चार बेडशीट लेकर आई थी। तो ये मैं भाभी के यहाँ के अम्मी लोग के पास, और फिर यहाँ हम लोग फैला कर देख रहे हैं। और इसको कट भी करना था क्योंकि मेरे घर तो पूरा मिट्टी मिट्टी लगा है और जगह भी थोड़ा कम है। तो ये इधर मैंने एक एक कलर की बेड दो बेडशीट थी, तो मैंने सोची वो क्या होगा, तो हम लोग उसको आधा आधा करके दोनों लोग ले रहे हैं। तो ये ब्लू वाली मुझे बहुत पसंद आई थी और इतनी भीड़ लगी थी और फिर बिल्डिंग में सब जा जा कर ला रहे थे। तो ऐसी ये वाली बेडशीट सब लेते हैं, सबके एरिया में मिलती है। और फिर ये हो गया दोपहर का वक्त, दोपहर बाद का है, जिसमें नहा कर फारिग हो गए थे और सारा काम हो गया था। तलहा ने भी नहा लिया था, मैंने भी, और सारा खाना वाना खा के सब हो गया था। तो अभी ये हमको तीन बजे में लेकर जाना है सबमिट करने के लिए प्रोजेक्ट। तो ये किला भी ऑलमोस्ट बन ही गया है, बस मुझे इसमें फ्लैग लगाना था, तो वो मैं कब से ढूंढ रही थी तो मैं कैसे बनाऊँ। फिर मैंने छोटा सा ये तिरंगा झंडा बना लिया। फिर उसमें मैं चक्र नहीं बना रही थी तो तलहा बार बार कह रहे थे, नहीं, इसमें चक्र भी रहना चाहिए। फिर इस केस से मैंने बना दिया और ये देखिए इतना क्यूट सा बन गया है। और ये <clears throat> अभी आपने, आपको मैंने आगे बताया कि ये तो मैं मराठा किला बना रही थी, लेकिन इसको तलहा के पापा इतना चिढ़ा रहे थे कि ये तो शनिवार वाड़ा बन गया। और जब स्कूल में लेके गए तो टीचर बोल रही थी ये गोवा का गार्डन बना है, पर नंबर अच्छे मिले थे तलहा को। और ये शाम, उसी दिन शाम का वक्त है, रात के खाने की तैयारी हो रही है, जिसमें मैं आलू चिकन ग्रेवी बना रही हूँ। तो मुझे बहुत लेट हो रहा था प्रोजेक्ट वगैरह और सिलाई आजकल बहुत ज़्यादा ये सब है, तो जल्दी जल्दी ये वाला काम हो रहा है। ये सब मैं चॉपर में चॉप करके निकाल रही हूँ और बना रही हूँ। और फिर ये नेक्स्ट डे सुबह हो गया, तो सुबह में आज हस्बैंड को जल्दी जाना था तो मैं नाश्ता बना रही हूँ, पर उन्होंने ये नाश्ता किया भी नहीं था, उनको बहुत लेट हो रहा था, वो चले गए। तो ये चना मैंने रात में भिगो के रखा था, जिसकी, जिसका मैं मसाला चना बना रही हूँ, जो कि नाश्ते में बहुत अच्छा लगता है। तो ये मैंने जो चॉप की थी प्याज, इसको मैं आधी तो अभी मैं ऐड कर दे रही हूँ और आधी प्याज मैंने बचा ली। जब ऊपर से सर्व करते हैं तो उसमें डालते हैं तो बहुत अच्छा लगता है वो। और बस इसमें हल्दी, नमक और लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी धनिया पाउडर और तेल डाल के बस और पानी और तीन चार सीटी लगा लेंगे। उसके बाद भून लेंगे तो ये chana masala बहुत अच्छा बन के आता है, नाश्ते के लिए बहुत अच्छा लगता है ये। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और कई दिनों से मेरा व्लॉग नहीं आ पा रहा है क्योंकि अभी मेरे बेटे को पैर में मोच आ गई, जिसमें मैं बहुत बिज़ी हूँ। बच्चे लोग को कुछ हो जाता है तो सारा दिमाग फिर एकदम उसमें लगा रहता है कि बस बच्चे जल्दी से ठीक हो जाए, इनकी तबीयत ठीक हो जाए, फिर और कोई काम करने का दिल ही नहीं होता है। और फिर उसको तकलीफ़ दर्द भी बहुत है, तो फिर उसका केयर करने में सारा टाइम जा रहा है। तो ये इधर बातों बातों में हमारा चना भी इसमें सारी चीज़ें चली गई और दो गिलास मैंने पानी भी ऐड कर दिया। इसको मैं तीन चार सीटी दम लगा लूँगी बनने के लिए, गलाने के लिए। और उसे गलने के बाद भून के उतार लूँगी। और फिर दूसरी तरफ हस्बैंड भी हो, उनका नहा के हो गया था तो उनके लिए मैं नाश्ता बना रही हूँ। तो ये चना तो वो खा नहीं पाएंगे, लेट हो रहा है, तो उनके लिए मैंने थोड़ा सा चना ये उबल, ये भीगा हुआ निकाल लिया था, जिसको मैं चाट की तरह बना के उनको दे दूँगी ताकि वो खा के चले जाए। जिसमें मैं प्याज, मिर्ची, नींबू और काकड़ी, नमक ये सब डालकर दे दूँगी तो वो अच्छा लगता है, वो खा भी लेते हैं ये वाला। और ये मेरा एक बार चाय पी के भी हो गया। और फिर ये दोबारा जब भी मैं दोबारा फिर से कि जब हस्बैंड चाय पीते हैं तो उनके साथ मैं फिर से कि पीती हूँ, इसलिए मैं अपने लिए आधे कप निकाल रही हूँ चाय। और फिर चाय के साथ ये पाव है वो, और कोई नाश्ता नहीं करती, चाय के साथ थोड़ा कुछ खा लेते हैं। और मोस्टली तो वो उनका रोज़ का रूटीन होता है, वो खजूर से पानी पीते हैं, फिर चाय वगैरह पीते हैं। तो आज ये मीठा रखा हुआ था, घर में मिठाई आई हुई थी तो वो मैंने दे रही हूँ उनको। और फिर ये अब उनका नाश्ता तैयार हो गया, मैं हॉल में लेके जा रही हूँ उनके लिए। और फिर इधर चना भी मेरा हो रहा है और फिर सारा काम मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ क्योंकि अभी मुझे तलहा का जो प्रोजेक्ट है उसे पूरा करना है। अभी तलहा के बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जिसमें बस उनकी अभी थोड़ी सी हेल्प रहती है, बाकी पूरा मुझे ही बनाना रहता है। तो जब बच्चों लोग के प्रोजेक्ट बनने लगते हैं तो मम्मी पापा का बस पूरा टाइम रात रात जाग कर उसमें बनाने में ही जाता है। और ये देखिए इधर चना भी बन गया है और इसको मैंने, मैं सर्व कर रही हूँ क्योंकि तलहा के पापा तो चले गए हैं तो तलहा और मैं खाएँ, मैं खाऊंगी। तो इसको इस तरह से निकाल के फिर इस पर ऊपर से कांदा और ये टमाटर और फिर नींबू डाल के खाएँ तो ये बहुत अच्छा लगता है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।